हेलो फ्रेंड, आज फिर से मैं आपके लिए किचन टिप्स वीडियो लेके आई हूँ, जो आपको बहुत ही यूजफुल लगेगा। साथ में हम मटर छीलने के तीन से चार तरीके भी देखेंगे, जिससे आपका टाइम बचेगा। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने टीवी का रिमोट लिया है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम टीवी देखते हैं और टीवी का चैनल चेंज करना हो या फिर वॉल्यूम बढ़ाना हो, कभी-कभी ऐसा होता है ना कि ये काम करना बंद कर देता है। तो उस टाइम पर आप क्या करें कि रिमोट को खोलकर उसके सेल को बाहर निकाल लें। तो यहाँ पर हमने रिमोट के सेल को बाहर निकाल लिया है। अब थोड़ा सा टुकड़ा एल्युमिनियम फॉइल का लेंगे और इसमें सेल को रखकर अच्छे से कवर कर देंगे, यानी इस तरीके से रैप कर देंगे। वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगेगा, पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब इसे हम दो से तीन घंटे के लिए धूप में रखेंगे। तो अभी तीन घंटा हो गया है और अब हम सेल को फॉइल पेपर में से निकाल लेंगे और निकालने के बाद वापस से हम इसे रिमोट में लगा देंगे इस तरीके से। अब इसे आप यूज करिए, ये वापस से एकदम नए जैसे चलने लगेगा, बिल्कुल भी नहीं रुकेगा, यानी रिमोट काम करने लगेगा। तो है ना कमाल का ट्रिक। चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। जब भी हम नया नया लाइटर लेके आते हैं तो ये बहुत अच्छे से काम करता है, बिल्कुल भी नहीं रुकता है। मगर जैसे ये पुराना होता है वैसे वैसे ये काम करना बंद कर देता है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा धूल मिट्टी आ जाता है, मॉइस्चर आ जाता है, जिसकी वजह से ये काम नहीं करता है। तो उसके लिए हमें लेना है एक टिश्यू पेपर और टिश्यू पेपर को इस तरीके से फोल्ड कर लीजिए, जैसा कि मैंने वीडियो में दिखाया है। ये देखिए ऐसे। अब हम लेंगे एक पेंसिल, आप पेन भी ले सकती हैं या फिर पेंसिल ले लें, और पेंसिल को टिश्यू पेपर के किनारे पर लगाकर इस तरीके से रोल करना है। ये देखिए ऐसे, बस पेंसिल को लगा देंगे ना तो ये ऐसे रोल हो जाएगा बहुत ही आसानी से। तो आधा टिश्यू पेपर इस तरीके से रोल कर लें। उसके बाद आधे पर से हमें टिश्यू पेपर को फाड़ लेना है, पूरा नहीं हमें यूज करना है क्योंकि बहुत ज़्यादा मोटा हो जाएगा। इसके लिए हमें आधा ही टिश्यू पेपर यूज करना है। अब पेंसिल को निकाल देंगे और ये जो टिश्यू पेपर को हमने फोल्ड किया है ना, इसको इस तरीके से लाइटर के आगे वाले हिस्से में अंदर डाल देंगे। ऐसे घुमाते हुए इसके अंदर डाल दें। इससे क्या होगा कि इसके अंदर का जो मॉइस्चर रहेगा वो टिश्यू पेपर सोख कर लेगा और लाइटर के अंदर जो धूल मिट्टी रहेगा वो भी क्लीन हो जाएगा। तो जब आपका काम हो जाए उसके बाद आप इस तरीके से टिश्यू पेपर को डालकर रख दें। नेक्स्ट टिप मेरा, काली मिर्च से रिलेटेड है। मार्केट से जब भी हम काली मिर्च लेते हैं तो हमें डर लगता है कि ये कहीं मिलावट वाला तो नहीं है। कभी-कभी मिलावट वाला भी मिलता है या फिर डुप्लीकेट भी मिलता है। डुप्लीकेट मतलब कि पपीते का बीज भी हमें काली मिर्च के तौर पर मिल जाता है। तो आप इसे पहचाने कैसे, उसके लिए मैं आपको बहुत ही बढ़िया ट्रिक बताती हूँ। बस काली मिर्च को हाथ में लेकर इस तरीके से रब कर लें, बहुत ही अच्छे से रब करिएगा। तो ये देखिए, इसमें से छिलका बिल्कुल भी नहीं निकला है। तो समझ लीजिए कि ये एकदम असली काली मिर्च है। अगर इसमें से बारीक बारीक छिलका निकलता है तो समझ लीजिए कि वो पपीते का बीज है। तो इस तरीके से आप इसका पहचान कर सकती हैं। अगला टिप मेरा मास्क को लेकर है। कोरोना तो चला गया, मगर मास्क और सैनिटाइज़र सबके घर में मिलेंगे। तो हम इसको बेकार समझकर फेंक देते हैं या फिर किसी कोने में ये पड़ा रहता है, मगर इसे फेंके नहीं, इसका हम एकदम अलग तरीके से यूज करेंगे। इसको हम काटेंगे नहीं, बस ऐसे ही यूज करेंगे। तो जब हम मोबाइल चार्जर लगाते हैं चार्ज होने के लिए, तो हर जगह पर टेबल नहीं रहता है, यानी हर बोर्ड के नीचे टेबल नहीं रहता है। तो हम सोचते हैं कि मोबाइल को रखें कहाँ, अगर चार्जर के ऊपर रखेंगे तो वो गिर जाएगा। तो उस टाइम में आप क्या करें कि मास्क को इस तरीके से फोल्ड करके ले लें, ये देखिए ऐसे। अब चार्जर में हमें मास्क को ऐसे लगा देना है, जैसा कि मैंने वीडियो में दिखाया है। उसके बाद आप चार्जर को बोर्ड में लगाएं और ध्यान रखें कि मास्क को चार्जर के एकदम पीछे ही रखना है, बोर्ड में चिपका नहीं रहना चाहिए। उसके बाद आप मास्क के अंदर मोबाइल को हैंग कर दें। तो यहाँ पे मैंने मास्क के अंदर मोबाइल को रख दिया है और आप देख सकती हैं कि ये हिल रहा है, फिर भी इसमें से मोबाइल नीचे नहीं गिर रहा है। यानी मास्क का यूज़ करने का ये तरीका एकदम परफेक्ट है। तो है ना कमाल का आइडिया। चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। मटर का सीज़न आ गया है और मटर खाना हर किसी को पसंद है। अलग-अलग तरीक़ों से हम इसे यूज़ करते हैं अपने खाने में, मगर इसे छीलने का जो काम है ना, वो सबके लिए बहुत ही भारी लगता है। यानी ऐसा लगता है कि कुछ ऐसा तरीका मिल जाए जिससे मटर फटाफट से छिल जाए। तो उसके लिए मैं आपको तीन से चार तरीके बताऊंगी जो आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो पहला तरीका तो ये है, मटर के आगे वाले हिस्से में हल्का सा दबा दें, वो हल्का सा क्रैक हो जाएगा। उसके बाद दोनों भाग को उसके अलग कर लें और इसके बीज को निकाल लें। दूसरा तरीका ये है कि आप मटर को लेकर इस तरीके से घुमाएं, जैसा कि मैंने वीडियो में दिखाया है। तीसरा तरीका ये है कि आप मटर के पीछे वाले हिस्से को तोड़ के ऐसे खींच लें और इस तरीके से इसे खोलकर बीज को निकाल लें।
और लास्ट वाला तरीका जो है ये मैं हमेशा यूज़ करती हूँ। बस आगे के हिस्से को अंगूठे से इस तरीके से इसे अलग करना है और फटाफट से मटर छिल जाएगा। मैं हमेशा इसी तरीके का यूज़ करती हूँ और ये सबसे इजी और बेस्ट तरीका है। तो आप भी इन सब तरीकों से अपने मटर को बहुत ही जल्दी से छील सकती हैं। और ये देखिए, मैंने बातों ही बातों में सारे मटर को छील लिया है। तो इसमें से कौन सा तरीका आपको अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट टिप मेरा शहद को लेकर है, यानी हनी को। हनी को हम ख़रीद के तो लेके आते हैं, मगर हम यही सोचते हैं कि ये असली है या नकली, इसमें मिलावट तो नहीं है। तो चलिए वो हम घर में टेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि इसे हम बच्चों को ज़्यादा देते हैं। उनकी मेडिसिन अगर कड़वी है तो हम उसमें भी डाल कर देते हैं। अगर बच्चों को सर्दी खांसी हो जाती है तो हम अदरक के साथ शहद को ही डाल कर देते हैं ताकि उनको कड़वा नहीं लगे। तो उसके लिए हमें लेना है एक बर्तन में पानी। अब पानी में हम थोड़ा सा शहद डाल देंगे, एक चम्मच के करीब। अब इसे हम एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। एक मिनट के बाद इस तरीके से आप करके देख लें। अगर शहद इस तरीके से इकट्ठा हो रहा है तो समझ लीजिए कि ये असली शहद है, यानी इसमें मिलावट नहीं है। अगर मिलावट वाला रहेगा तो वो तुरंत पानी में घुल जाएगा, यानी मिक्स हो जाएगा। तो आप जब भी शहद लेके आइएगा इस तरीके से एक बार टेस्ट ज़रूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, टिप्स अच्छे लगे होंगे। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और फैमिली और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thank you.